गुद मॉर्णिंग अल आफ यू आज का जो वीडियो देख रहे हम पैटन का सेकेंड वाला वीडियो देख रहे फर्स्ट वाले वीडियो में हम कुछ पैटन सीखे थे consecutive numbers से patterns कैसे बनते थे ये आज के वीडियो में हम कुछ extra type से patterns देखेंगे किसी और मेथर से जैसे कि यहां पर दिये है देखो फर्स मेथर है addition of odd numbers का pattern हमें addition करना addition से ही सिखना है लेकिन अभी addition हमें किसकी करनी है odd numbers की addition करनी है ठीक है तो हम start करते देखो यहां पर किया है odd numbers means कौन से numbers होते हैं जिनको two से divide नहीं होता ऐसे सभी numbers को हम odd numbers बोलते हैं बराबर first odd number is one one से हमारे odd numbers शुरू होते हैं तो first two number लेंगे हम one and second वाला odd number है three तो one and three का हमने addition किया तो हमें जहां पर क्या मिला है देखो four ठीक है उनका addition आया है four same अभी इनी दो number में हमें क्या करते जाना है एक-एक number add करते जाना है लेकिन कौन सा number add करना है और number add करते जाना है जैसे one three को repeat लिखना है उसके आगे का number इसमें add करना है one plus three plus five तो इन सब का अभी addition कितना होगा देखेंगे देखो one plus three four obviously four आएगा four में हमें सिर्फ जो number हमने अभी add करना है हमें means four में हमें सिर्फ five add करना है और four or five कितने आते है नाइन आते है उसी तरह सेम देखो अभी numbers थे हमें सिर्फ एक number extra add करना है जो next odd number है one plus three plus five value दिख रहा है यहां भी three था यहां भी three इसमें सिर्फ क्या add हुआ है भी new seven add हुआ है तो इनका जो addition आया था वो फिर से करना है क्या हमें नहीं हमें यहां पर थोरा सा दिमाक लगाना है देखो उपर जो addition आया है वही addition यहां पर होगा सिर्फ हमें उसमें seven को add करना है तो इसमें seven को add करेंगे seven plus nine is equal to sixteen ठीके उसी तरह सेम और हम और एक number add करेंगे इसमें जो next odd number होगा जो है nine seven के बाइद का odd number क्या आता है nine आता है तो हमने nine add किया तो आभी हमें starting से addition करना है क्या इन सबका नहीं करना starting से क्यों क्योंकि देखो ना उपर के जो four number है वो पहले four number ही हमारे same है तो इनका जो addition आयता यही भी वही आएगा means seven तक हमारे addition के आएगा 16 ही आएगा तो सिर्फ हमें 16 में आभी nine add करना है तो 16 में nine add करने के बाद आता है 25 तो यह हमने addition करके यहाँ पर पैटर्न बनाया है four nine sixteen 25 लेकिन इसको और किसी दूसरे पैटर्न से हम find कर सकते क्या यही नंबर हां कर सकते हैं यहाँ घैन से दिखिए one plus three के देखो यहाँ पर हमने one plus three लिखा उसके या उसको ना लिखके दूसरा कुछ लिखने जाए तो four आ आता है देखो यहाँ पर हमने किया है two into two two into two भी हमें कितना मिलता है four ही मिलता है तो चलो हम यहाँ पर लिख देंगे two todo four यही पैbels्ध बनता है अभी one plus three plus five का addition nine आया तो इसको हम three into three लिख सकते three into three औतशची 4 into 4, 16, देखो 16 ही आया है, यहाँ पर 5 numbers थे, तो इसलिए यहाँ पर हमने क्या करना है, 5 into 5, जितने numbers, उतने numbers का, उसी numbers के साथ क्या करना है, multiply, यहाँ 5 into 5, 25, देखा, यहाँ पर 2 numbers थे, तो 2 into 2 किया, यहाँ पर 3 numbers थे, तो यहाँ पर 3 into 3 किया, यहाँ पर 4 numbers थे, तो यहाँ पर 4 into 4 किया, यहाँ पर 5 numbers थे, यहाँ पर 5 into 5, और addition और answer में देखो, same ही answer आया है, आपको एक solve करके दिखा है, देखो यहाँ पर, हमें यहाँ पर next, एक और number हम क्या करेंगे, add करेंगे, तो चलो 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 प्लस 9 और नेक्स्ट वाला जो और नमबर है वो कुन से आएगा 9 के बाद? 10 छोर के 11 अब ही addition में मैंने क्या बोला फिर से यहां तक 9 तक addition करते बैठना है क्या? नहीं क्योंकि उपर का addition ही यह आपर आएगा same तो 9 तक addition कितना है हमारा 25 तो 25 में हमें self 11 अयर करना है तो 25 में हम 11 अयर करेंगे देखो यहांपे तो यह आएगा 6 यहांपे नहीं 36 तो हमारा यहां का addition आया है 36 अभी हमें यह पैटन में हमें लिखा हमें अभी यह पैटन में लिखना है तो आगे क्या आएगा बोलो कितने नंबर से टोटल यहाँ पर 123456 यानि 6 नंबर से तो यहाँ पर 6 into 6 आएगा और 6 into 6 कितना आता है 66 आ 36 देखो 36 और 36 आएगा इकवल तो यह था हमारा addition of odd numbers आप इसी तरह इसको आगे continue कर सकते हो और practice कर सकते हो इसके देखो इसके यह जो अगर practice करोगे तो आपका odd number भी अच्छे से clear हो जाएंगे और आपके pattern भी अच्छे से clear हो जाएंगे तो यह एक concepts के आपके दो concepts clear हो रहे तो इसको अच्छे से practice कीजिए तो यह video हम यही पर stop करते हमारा जो next video होगा वो हमारे next type के उपर होगा pattern के उपर होगा ठीक है तो चलो bye all of you and have a nice day